नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम शुरू में देखेंगे सीएसआर में registration करने के लिए आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। ठीक है, तो देखिए आपको तो पहली फर्स्ट में कंडीशन बताता हूँ कि सीएसआर में registration कौन कर सकता है, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। सीएसआर में registration वही करेगा जिसके पास संस्था है, चैरिटेबल ट्रस्ट हो, सोसाइटी हो या फिर सेक्शन एट कंपनी हो। इन तीनों में से अगर आपके पास कोई भी है तो आप registration कर सकते हैं। दूसरी कंडीशन ये है कि आपके ट्रस्ट को, सोसाइटी को या फिर सेक्शन एट कंपनी को कम से कम तीन साल कंप्लीटेड होने चाहिए। अगर तीन साल से नीचे है तो आप ये फॉर्म नहीं भर सकते हैं। और दूसरी कंडीशन ये है कि आपके पास, मतलब आपकी संस्था के पास ट्वेल्व ए और एटी जी का registration होना चाहिए। ये प्रोविजनल हुआ तो भी चलेगा, लेकिन registration होना मैंडेटरी है, क्योंकि जब आप फॉर्म देखेंगे ना CSR 1 का, तो वहाँ पे ही कंडीशन लिखी है। चाहे तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ फॉर्म में कहाँ पे लिखा है कि ट्वेल्व एटी जी होना चाहिए आपके पास CSR 1 form. ठीक है, मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि स्टार्टिंग में फर्स्ट पेज पे ही उन्होंने कंडीशन लिखी है ये। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि सेक्शन एट कंपनी, अगर आपकी सेक्शन एट कंपनी है तो सेक्शन एट कंपनी जिसके पास सेक्शन ट्वेल्व ए और एटी जी में registration हो। अगर आपके पास ट्रस्ट है, पब्लिक ट्रस्ट है, तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि आपके पास साथ साथ ही ट्वेल्व ए और एटी जी का registration होना चाहिए। अगर आपकी सोसाइटी है तो यहाँ पे लिखा है अगर सोसाइटी है तो सोसाइटी के साथ साथ आपके पास ट्वेल्व ए और एटी जी का registration होना मैंडेटरी है। तो बहुत सारे लोग मार्केट में ऐसे भी हैं कि अगर आपके संस्था के पास ट्वेल्व एटी जी का registration नहीं है तो भी आपको सीएसआर में registration करवा के देंगे, लेकिन उससे कोई फ़ायदा होगा नहीं और आपको कोई फंड देने वाला है नहीं है। उसके साथ साथ ही गलत जानकारी देना ये कानून के हिसाब से और कानून की नज़रों में गुनाह है और उसकी सज़ा भी पचास हज़ार से ज़्यादा है। वो कहाँ पे लिखा है मैं नीचे दिखाता हूँ। इस फॉर्म से अगर आप नीचे आएंगे ना, यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे लिखा है नोट, दिख रहा है यहाँ पे note, attention is drawn to the provisions of section 448 and 449। तो यहाँ पे कुछ कंडीशन लिखी है, यहाँ पे जेल भी है और पेनल्टी भी है। तो आप गलत जानकारी मत दीजिए, अगर दे देंगे और बाद में डिपार्टमेंट को मालूम चलेगा कि आपने गलत जानकारी दी कि ये registration किया था, तो आपको सज़ा भी हो सकती है, पेनल्टी भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, बाकी आपकी मर्ज़ी। तो हमारे मेन टॉपिक पर आते हैं हम। तो देखिए फर्स्ट जो मैंने आपको बोला था कि अगर आपका ट्वेल्व ए, अब सॉरी, आपके पास अगर सोसाइटी है संस्था, तो सोसाइटी का प्रमाण पत्र लगेगा और सोसाइटी का पैन कार्ड लगेगा। अगर आपके पास ट्रस्ट है तो ट्रस्ट का ट्रस्ट डीड लगेगा।
ठीक है, और उसका ट्रस्ट का पैन कार्ड। कुछ कुछ स्टेट में ट्रस्ट का certificate मिलता है और कुछ स्टेट में नहीं मिलता है, तो जिस स्टेट में नहीं मिलता है certificate उसमें ट्रस्ट डीड लगेगा और जहाँ पे certificate मिलता है वहाँ पे ट्रस्ट का certificate लगेगा। ठीक है, ये मैंने फर्स्ट ऑप्शन में यहाँ पे लिखा है कि संस्था का registration प्रमाण पत्र और पैन कार्ड। ठीक है, दूसरा है संस्था के बायलॉज और ट्रस्ट डीड। अगर ट्रस्ट है तो ट्रस्ट डीड लगेगा, सोसाइटी और सेक्शन एट कंपनी है तो उसके बायलॉज बायलॉज नहीं लगेंगे, सिर्फ प्रमाण पत्र लगेगा। पैन कार्ड मैंडेटरी है, पैन कार्ड चाहिए। तीसरे में देखिए पॉइंट में लिखा है कि प्रेसिडेंट और Secretary के पैन कार्ड ईमेल आईडी चाहिए। संस्था में जो भी प्रेसिडेंट पद पर है और Secretary है उनके पैन कार्ड के डिटेल्स लगेंगे, फॉर्म के अंदर डालने पड़ते हैं और उनका ईमेल आईडी भी लगेगा। चौथा हमारा पॉइंट है संस्था का ऑफिस एड्रेस और ईमेल आईडी। संस्था का ऑफिस एड्रेस जो अभी चालू है वो आपको वहाँ पे डालना है, क्योंकि जब certificate जनरेट होगा तो उस certificate के ऊपर संस्था का नाम, संस्था का पूरा एड्रेस, फुल एड्रेस आएगा। और ये certificate आपको कहाँ पे मिलेगा, जो ईमेल आईडी वहाँ पे डालेंगे उस फॉर्म के अंदर, उस ईमेल आईडी के ऊपर आपको ये certificate मिलेगा। इसलिए जो चालू है और जो आप कंटिन्यू यूज़ करना चाहते हैं वही ईमेल आईडी यहाँ पे डालिए इस फॉर्म में। पांचवा है ट्वेल्व और एटी जी का certificate. देखिए ये जो certificate है वहाँ पे अपलोड तो हमें नहीं करना है वहाँ पे सी एस आर का registration करते टाइम पे, लेकिन एक आपके पास होना मैंडेटरी है, या फिर आपका जो काम किसी सी ए को देंगे, आ, क्योंकि इस इस फॉर्म के ऊपर ना सी ए के सिग्नेचर लगते हैं, सी ए, सी एस या फिर सी एम ए के, तो वो तो अगर आपके पास ट्वेल्व एटी जी का certificate नहीं है तो उस फॉर्म के ऊपर वो साइन नहीं करेगा, अगर कर भी देगा तो आपको उसका कुछ फ़ायदा होगा नहीं है। ठीक है, सिक्स्थ कंडीशन है कि डिजिटल सिग्नेचर। देखिए प्रेसिडेंट या Secretary दोनों में से किसी एक के नाम पर आपको डिजिटल सिग्नेचर निकालना पड़ेगा, क्योंकि इस फॉर्म पे ऊपर जो हम सिग्नेचर करेंगे आप वो डिजिटल सिग्नेचर के माध्यम से ही सिग्नेचर करेंगे। जो आप मैनुअली करते हैं सिग्नेचर वैसा सिग्नेचर यहाँ पे चलता नहीं है। ठीक है, बाकी जो कंडीशन है वही मैंने नीचे लिखी है कि जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि संस्था तीन साल पुरानी चाहिए और संस्था के पास ट्वेल्व एटी जी चाहिए। ठीक है, अगर ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो आप सी एस आर में registration कर सकते हैं। और अभी देखिए बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन रहता है कि सर हम सी एस आर के लिए कैसे अप्लाई करें, तो आपको क्या करना है, आपके एरिया में या फिर आपके स्टेट में जो भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उन कंपनियों के जो वेबसाइट रहती है उन वेबसाइट के ऊपर एक सी एस आर का अलग डिपार्टमेंट का एक ईमेल आईडी रहता है, क्योंकि बहुत बड़े बड़े कंपनियां क्या करती है कि सी एस आर का अलग डिपार्टमेंट बनाती है, उसके कुछ अलग Director रहते हैं, तो उन Director का या फिर डिपार्टमेंट का जो भी मेल आईडी है उस मेल आईडी के ऊपर आपके संस्था के डॉक्यूमेंट्स आप मेल कीजिए आप।
अभी क्या क्या मेल करना है आपको, उसके अंदर आप संस्था का बायोडाटा भेजिए कि संस्था कब बनी है, संस्था के जो भी अभी एग्जिस्टिंग मेंबर्स कौन हैं, उनके क्वालिफिकेशन क्या है, संस्था का पिछले पास्ट में क्या एक्सपीरियंस रहा है, संस्था संस्था ने किस फील्ड में काम किया है और आगे किस फील्ड में काम करना चाहती है। अगर आप सी एस आर फंड उस कंपनी से लेना चाहते हैं तो कितना एक्सपेक्ट करते हैं उनसे कि कितना चाहिए आपको, उस फंड में से आप कितना कौन कौन से प्रोजेक्ट के ऊपर लगाना चाहते हैं, इससे कितने लोगों को फ़ायदा होगा, ये सारी चीज़ें ब्रीफ में लिखनी है आपको। बड़ा चढ़ा के सौ पेज का भेजेंगे तो उनके पास टाइम रहता नहीं है, दो चार पेज पाँच पेज का आप लिखिए और उनको मेल कीजिए आप। और एक ही मेल बार बार मत कीजिए, अगर बार बार करेंगे तो वो इरिटेट हो सकते हैं। तो आप किसी स्टाफ को लगाइए, किसी हर हर कंपनी के सी एस आर का मेल, क्योंकि देखो आपको क्या करना है, उस कंपनी की वेबसाइट के ऊपर जाना है और वहाँ से ईमेल आईडी ढूंढना है और उनको मेल करना है। कहीं ना कहीं तो सक्सेस मिलेगी, लेकिन मिलेगी, कोशिश करेंगे तो मिलेगी, नहीं कोशिश करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगी, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आज के एपिसोड में मैंने मैंने आपको C S R one registration करने के लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं उसकी मैंने जानकारी आपको सही सही से दी है। फिर भी अगर इसके अंदर कुछ भी डाउट आपको लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे लिख लिख सकते हैं। और ये सी एस आर का रजिस्ट्रेशन आपको चाहिए करके तो मैं भी आपको करके दे सकता हूँ। इसके लिए जो फीस है वो मैंने ऊपर लिखी है, या फिर थंबनेल के ऊपर भी आपने देखा है कि उसके लिए कितनी फ़ीस लगती है। अगर आपको एक्सेप्ट करते हैं, आपको लगता है कि रीज़नेबल है, तो आप मुझसे सर्विस ले सकते हैं। अगर इससे कम दाम में अगर आपको कहीं भी मिलता है तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।